ये Adventist World Radio की हिंदी सिवा है और आप सुन रहे है कारेक्रम जीवन धारा कारेक्रम जीवन धारा सुनने वालों को मैं स्मिता और मैं अमीद हमारा प्यार भरा नमस्कार Adventist World Radio की हिंदी सिवा में हम आपका स्वागत करते हैं शुताओ आईए आज प्रसारीत होने वाले कारेक्रमों की जानकारी दे दे आज होगी पहले स्वास्थ चर्चा इसके बाद एक गीत होगा और फिर कारेक्रम के अंत में पवित्र बाइबल का संदेश तो चरिए स्वास्थ चर्चा सुनने से पहले सुनते हैं ये गीत हम को ले ने शुमसी हब तेर से जजद में आज़ए हम को ले ने शुमसी हब तिर से जजद में आएगा हम को हे विश्वास में वो सर्विने जाएगा हम को हे विश्वास में वो सर्विने जाएगा स्वान, सुस्वान, सुस्वान तुम्यों पहले शुमसी हब तेरेक्रम स्वाद, सुस्वाद, सुस्वाद लिश्ण करसी हा ते दियत तो जोर की समद मसी का आना बोता हमको भी जाग तेरे के ना हलता हमको भी साथ उसकी जाना होगा अपने अपने कामों की परपाना होगा जो मीजे साथ काम सरेगा वैसा परपाईगा हमको लेने विश्मसी हम तेर से जदत में आईगा हमको हे विश्मस में उसकर जमिने जाएगा स्वार्ण सुस्वार्ण सुस्वार्ण तो इश्मसी हम तेरे जाएगा स्वार्ण सुष्ण सुष्ण सुष्ण। सुष्ण सुष्ण। सुष्ण सुष्ण सुष्ण। कर दो कर दो कर दो दो एशु मसी को जानेंगे हम आज्या पिताधी पाएंगे हम स्थोती पिताधी दाएंगे हम खुश्यां जोमेशां दाएंगे हम जो बीजे पाएंगे उने सी हासत पर बेक्वाईदा हमको लेने इश्य सीखा तिर सिजद दुद में आईदा हमको हे विश्वा सुनी को पर बिली दाईदा स्वादर सुस्वादर सुस्वादर करें इश्य सीखा करते हो हमको लेने इश्य मसीखा तिर सिजद दुद में आईदा हमको हे विश्वा सुनी में स्वर्ग मिले जाएदा स्वादर सुस्वादर सुस्वादर करें इश्य सीखा करते हो हमारे शरीर की अनपाचन क्रिया शरीर में सित जठरागनी द्वारा होता है जो शरीर के लिए योग्य होती है इस जठरागनी के सहारे बनने वाला पाचक पित गुनात्मक होता है जब पित की द्रवता बढ़ती है तभी अमल पित अथ्वा एसिडिटी की परिशानी होती है बासी, खराब, कड़वा, खटा, ब्रेड, इडली, दोसा, ढोकला, जलेवी आधी पधार्त, खटा दही, आधी का लगातार सेवन करना बार-बार खाते रहना, भूका रहना, खाने की तुरंत बाद सो जाना, खाना खाते समय, ज्यादा पानी पीना, ऐसे कई कार्णों से पित्त होकर अन्न नहीं पच्टा खटा, तीखा, डकार आना, सीने में जलन होना, गले में जलन होना, मुह का स्वाद बिगड़ जाना, पेट भारी होना, पेट दर्द, सिर दर्द, सीने में दर्द, जुलाब होना, गबराट महसिस होना, धड़कन की गती बढ़ना, आधी अमलपित याने असीडीटी के लक दही का बरतन ठीक से साफ नहीं करना फिर दूद डालने से दूद खटा होता है। सिर में गर्माहट पैदा होना, मौमुली बुखार, पूरे बदन में खुजली, शरीर की तवचा लाल पढ़ना ऐसे भी लक्षन दिखाई देते हैं। तिल, उड़द, लसुन, ज्यादा नमक, दही, नया चावल, जले हुए तीखे पदार्त न खाएं, दिन में न सोएं, योग या इलाज की सहायता से, एसी डिटी की समस्या से छुटकारा मिल सकता है। आप Adventist World Radio का जीवन धारा का रिक्रम सुन रहे हैं। यदि आप पत्राचार द्वारा इशु के जीवन और उनके शिक्षाओं पर या फिर स्वास्त विशय पर आध्येन करना चाहते हैं, तो आप हमें इस पते पर लेख सकते हैं। हमारा पता है, वोईस ओफ प्रोफेसी, ग्यारहा हेली रोड, नई दिल्ली, एक एक शुन्य, शुन्य शुन्य एक, इंडिया। और हाँ शुताओ, आप हमारे वेबसाइट पर भी हमें कॉंटाक्ट कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है www.vophealth.org तो आएए, पवित्र बाइबल से आत्मिक संदेश सुन्ने से पहले और एक कित सुन्ते हैं। न सोना, न चांदी से मेली अजादी, न दुनिया के दौलत से मेली हजाद। हलीरी का खुन मेरी आज़ी चतान है, अमुन्जी की मौत उझे देखी शिपाद। तो आए भूजाद न चांदी द्वारा सुना मेरा दंदा का परमीरा न चांदी से अजादु तुन है और आदा मौबत का ना सोना ना चांदी से मेरी आजादा दुनाहू का बोचिल पे भारी हुआ सलीह का हूँ मेरी आपी चटाना और मुझी की मौते ही फीदिया हुआ पैदु आजा ना चुन की गवारा सुना मेरा दम रकादा पंदिरा ना मसीधा तुन है तुना चांदा मुझी की मौते ही तुनाहू का ना चांदी से मेरी आजादा मुझे शर्य अपने पास न जाने दिया तलीरी का खुन मेरी आपी चटाना और मुझी की मौते हताया सब्दा एल्गुमा सार मिझुंकी गवारा सुना मेरी आजाना तुन है तुन है तुन है तुन है तुन है तुन है तुन हाद मौत का झाल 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 प्रिये रेडियो मित्रो प्रवीशु मसी के मुधनाम में आपको भाय मौरिस मालो का नमस्कार प्रिये रेडियो मित्रो हमारे जीवन में द्यानिक अनुसासन का बड़ा महत्व है इस प्रकार का संबाद जो संपुन जीवन का चितरन करता है उसे महत्पुन बनाने के लिए औसे की वित्तिकत मनन प्रातना में पास्टर या अगवो को परमेशर से अकेले बाचीट करने के लिए प्रते दिन कुछ समय अलग करके रखने की आव सकता है इसका अर्थ है कि यह नहीं है कि दूसरे समो का महत्प नहीं है या कम है परमेशर की इच्छा में परतेख पल्ग अनंद कालीन महत्प से परीपुन है प्रतू परमेशर के निकटता का ये लगतार बना रहने वाला एहसास परतेदिन की अराधना है जिस प्रकार से इस मलकात को बना कर रखा जाता है कि वो आत्मिक जीवन का सरवत्तम संकेत है जब छात्र विक्तिगत समस्वाओं को लेकर उनकी विक्तिगत मसीही अन्भो के संधर में मेरे पास आते हैं जिसा वे अक्सर किया करते हैं मैं सबसे पहले ये पूछता हूँ कि वे प्राफना का समय कैसे वेतीत करते हैं ज़िए इस विसे पर वे अपारा जाए हैं तो सम्होना यह है कि सिस्टा की अन्छेतरों में भी बहतर कार कर रहे हैं कि यदि वे इस विसे में आवसद्धान हैं तो सम्होता अन्विश्व में भी असफल हो रहे हैं यहां मसला समय का नहीं पर प्राफमिक्ता का है हमारे पास उन बातों के लिए सदेव समय रहता है जिने हम संपूर मानते हैं यदि परमेशत से मुलकात का समय हम आवसक मानते हैं तो भले ही अन बातों का कितना भी दबाव क्यों न हो हम समय निकाल लेंगे यदि हमारे पास निकालने के लिए समय न हो तब भी हम समय का प्रभंद कर ही लेंगे जिदे हमारा हिर्दे इस विसे पर अटल है तो ऐसा कोई प्रतिरोध नहीं है इसे लांगहना जा सके जो हमें इस अभ्यास से दूर रख सके अधिकांस लोग प्रताकाल का समय सरवत्तम मानते हैं अक्सर लोग सरीर में तरोध आजा रहते हैं और दिन की मांगे तब्थकान देना आरम नहीं करती कोई दूसरे लोग दिन की अन भाग को पार्थ मिक्ता देते हैं काम के बीच में कोई खाली घंटा समय साम का समय या फिर रात में सोने से पुर्व का समय विकल्ब ये भी है दिन भर में अलग अलग समय पर दो या तीन बार प्रातना के सतर तई कर लिये जाएं इसी प्रातना का समय या विचार करें नए पास्टर या अग्वों के लिए तीस मिनट का समय प्रयाप्त लगता है जबकि वर्सों से इस मार्क पर चलने वालों को घंटों का समय भी कम लगता है बहतर होगा कि प्रतेक व्यक्ति अपने लिए स्वें तै करें मुक बात समय का माप नहीं है पर परमपरधान से मुलकात करने की गहरी समझ है परातना में गुणवत्ता सदेव मात्रा से बहतर होती है स्वर के राजा के समक्ष उतावली ना करने वाले ये सोता गंड जब इस पराए संसार के सोर गूल से दूर रहते हैं तब आत्मा अपने मून तत्र में होती है इस में वास्तविक्ता है हम इसु की पस्तती में विस्राम कर सकते हैं उस पर अपने सारे चिंताएं डाल कर ये जान कर की वो हमारी और सक्ताओं को समझता है उनकी पूरती करने की योग है वो सब जो उसकी पज़ता में प्रतिरोदी है अंगिकार किया जाता है दूर कर दिया जाता है तब परिसुत दर्सन के साथ जीवन के पहलियों के टुकड़े अधिक असानी से जोड़ी जाते है साथ मिलकर हम आने वाले दिनों के लिए एक कार योजना विक्सित कर सकते हैं यहाँ भी हम अपने सरोच याजकपन में परवेश करते हैं इन सब के बीच उसकी प्रसंसा गुस्ती है जो योग है अंत में इसके समक्च हर घुटना टिकेगा प्रात्ना के कालखंड प्रात्ना और मनन के लिए प्रतिन कुछ समय निव्ट करने की अतरिक कभी कभी आउसर के अनुरूप आप प्रात्ना के लंबे काल खंड भी वेतीत कर सकते हैं ये लंबे काल खंड वर्ष के किसी विशेश पर्व के समय के साथ जोड़े जा सकते हैं जैसे दुख भोग का सब्ता नौ वर्ष का दिन या आपका जनम दिन ये समय जब आप जीवन की महत्पुन निर्ने लेते हैं या पास्रिये स्रिवकाई की शिनोतियां सुकार करते हैं आप परमेशर के साथ समय को अधिक बढ़ा सकते हैं यदि कोई तै कर ले तो एकांद में किसी स्थान विसेश में जाकर परातना में एक दिन या आधिरात बिदा सकता है मैं एक सामर्थी परचारक को जानता हूँ जो नियम पुर्वक कलीसया में हर चौते महने की पारम में एक विसेश स्थान में परातना के लिए चले जाते थे परातना की अतरिक घंटों का निवेस आत्मिक बन में अतदिक लाब पहुंसता है मजदार बात यह है कि आप जतना अधिक परातना करेंगे समय निकालना उतना ही असान होता जाता है अक्सर परातना के इस कालखन में लोग भोजन से अलग रहना पसंद करते हैं नीमित समय के अंतराल में अपने आपे से इंकार करने के लिए अपवास करने का अभ्यास भी नहीं किया जा सकता कुछ वेक्ति प्रानम्भिक कलीस्या के समान सब्ता में कई दिन या दो दिन या दिन के कुछ भाग अपवास में वेतीत करते हैं कुछ अन्वेक्ति ऐसा चुनते हैं कि जो काम कटिन हो जिबकि ये अभ्यास कुप रखा जाता है भार से दिखता नहीं प्राथ भोजन से दूर रहना सारिक भूक पर नियंतर्ण करने के एक उच्छतर नियम जैसा है कि इस कारण आत्मिक गुद्धी और समझ की संबेद सीलता को पढ़ाता है प्राथना के लिए अधिक समय प्राथ करने का ये विवहारिक तरीका है मेरे मीत्रों हमें अपने जीवन को परमेशर को सौपना है ताकि वो हमें प्राथना सिखा सके आये हम प्राथना करे महाँ जीवित प्ता परमेशर हम आज तेरे बास आते हैं प्राथू तेरी प्रस्था करते हैं अपने घुटने को तेरे चर्णों में लाते हैं परमेशर तो हमारे जीवन को समहाल और हमें आसीस दे इस प्रात्ना को प्रभीशु मसीख की नाम समांगते हैं आमेन मित्रो आप हमें इस नंबर पर भी संबर्क कर सकते हैं हमारा नंबर है 96892317 सुन्न दो 96892317 सुन्न दो हमारा इमेल एड्रस है maurisawr at gmail.com maurisamorrisawr at gmail.com हमें आपके पत्रों का इंतिजार है परमेशर आपको आसिज दे शाम सुहानी आई है लेकर ये संदेश राजा इशू आया है आज यहुदा देश शाम सुहानी आई है लेकर ये संदेश राजा इशू आया है आज यहुदा देश तरस रहे थी आखे सब की एक उजाले को आजाए अब कही से को हमको बचाने को तरस रहे थी आखे सब की एक उजाले को आजाए अब कही से को हमको बचाने को छोड़के अपनी शानबान और तोड़ने हर बन भेज राजा इशू आया है आज यहुदा देश शाम सुहादी आई है लेकर ये संदेश राजा इशू आया है आज यहुदा देश अजादी आए आजादी आए आजादी आए प्रूब यहुदा आजा आजादी आए आजादी आए देख के बालग को मरियम का दिल ऐसा हर शाया देख के बालग को माता ने अपने गले लगाया देख के बालग को मरियम का दिल ऐसा हर शाया देख के बालग को माता ने अपने गले लगाया खन्य हुई वो नारियों मान के शुम संदे राजा इशु आया है आज यहुदा दे शाम सुहादी आई है लेकर ये संदे राजा इशु आया है आज यहुदा दे तहां है राजा इस दुनिया का पूछने हम आए हम है मजूसी देखे के तारे के पीछे आए शोताओ हम उम्मीद करते हैं के आपको आज का यह कारे करम पसंद आया होगा यदि आपका कोई प्रश्न या सुझाओ हो तो हमें अवश्य लिखे हमें आपके पत्रों का इंतजार रहेगा हमारा पता है पता एक बार फिर नोट कर ले और अब हमारा समय यही पर समाप्थ होता है इसी समय इसी मीजर बैन पर आपसे फिर भेट होगी तब तक के लिए मैं स्मीता और मैं अमित हमें आज्या दीजिए प्रभु आपको आश्श्य दे अबाई मैं अबाई बैन अबाई आश्य तो प्रभु आपको आपसे लिए लिए आपको